हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आइए आपका स्वागत करते हैं आपके इस प्यारे यूट्यूब चैनल पे next officer पे। ओके, बिना किसी देरी के साथ चलिए शुरू करते हैं। देखिए, बात हम आज जो करने वाले हैं ये आपका एमटीएस की बात चल रही थी अभी तक, और ये एमटीएस की आपकी थर्ड शिफ्ट है, सॉरी तीन तारीख की आपकी सेकंड शिफ्ट है। ओके, ये सेकंड शिफ्ट है। चलो शुरू करते हैं मैथ के क्वेश्चंस, देखते हैं कैसे क्वेश्चन आए थे। मैंने आपसे कहा मैंने आपसे कहा एक किसान की भूमि एक समलंब के आकार, मतलब एक ट्रेपेजियम के आकार की है, ठीक है। चलो, जिसकी समांतर भुजाएं 6.32, एक 6.32 है, दूसरी इतनी है, और समांतर भुजाओं के बीच की दूरी इतनी है, ठीक है। तो भूमि को जोतने, देखो अगर किसी भूमि को जोता जाएगा, पूरे एरिया में जोता जाएगा, और एरिया ऑफ समलंब चतुर्भुज, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम आपको पता है half into sum of parallel sides, ये A A plus B parallel sides है, इंटू एच क्या होती है, पैरेलल साइड के बीच की डिस्टेंस। तो अगर मैं कहूँ हाफ इंटू पैरेलल साइड कितनी है, 6.32 और 7.68, तो अगर इनको जोड़ेंगे तो आप कहेंगे अड़सठ और बत्तीस आप हो जाएगा सौ, मतलब एक बन जाएगा ये, और छः सात तेरह और एक चौदह, तो ये हो गया चौदह इंटू एच कितना है आपका 5.50। बस इनको काट दो सात बार, और सात से जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे 5.5 का, तो ये हो जाएगा सात पना पैंतीस की पाँच हासिल लगा तीन, सात पना पैंतीस और तीन अड़तीस, तो अड़तीस दशमलव पाँच आपका आ जाएगा। अड़तीस दशमलव पाँच आके आ जाएगा गज स्क्वायर प्रति वर्ग गज, ठीक है ना। आप कह रहा है कि इसकी जो लागत है वो बारह सौ रुपये, तो बारह सौ का मल्टीप्लाई कर दीजिए इसमें, तो कितना आ जाएगा। सबसे पहले डेसिमल हटा के एक जीरो बढ़ा लो, तो एक जीरो से आपका एक जीरो कट जाएगा, तो उसके बाद ये आ जाएगा जीरो, फिर बारह का मल्टीप्लाई करो, बारह पंचे साठ की जीरो हासिल लगा छः, ठीक है, फिर बारह अट्ठे छियानवे, छियानवे और छः कितना हो जाएगा आपका, छियानवे और छः एक सौ दो, एक सौ दो का आ जाएगा दो, दस कैरी, फिर बारह तिया छत्तीस और दस छियालीस, तो छियालीस हज़ार दो सौ कहीं दिख रहा है क्या आपको? आपने कहा सर फोर ऑप्शन आपका राइट आंसर। पहले एरिया निकाला, फिर एरिया में जो लागत मूल्य है प्रति वर्ग गज का उसका मल्टीप्लाई कर दिया। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि तेरह का स्क्वायर माइनस का आठ का स्क्वायर, तो तेरह का स्क्वायर कितना होता है आपको पता है वन सिक्सटी नाइन, माइनस आठ का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटी फोर। अगर इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे नौ से चार गया आप कहेंगे पाँच, और सोलह से छः गया आपका दस, एक सौ पाँच इंटू पाँच प्लस का चार हो गया। एक सौ पाँच इंटू पाँच का मल्टीप्लाई कर लो तो कितना आ जाएगा, मैंने आपसे कहा देखो ये हो जाएगा आपका पचम पच्चीस, दो बचा, और दस पचे पचास, दो बावन, पाँच सौ पच्चीस आ जाएगा, ठीक है।
चलो प्लस का चार हो गया अंडर रूट के अंदर, तो ये हो जाएगा पाँच सौ उनतीस। और पाँच सौ उनतीस आपको पता है किसका रूट होता है, आपने कहा तेईस का अंडर रूट होता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, प्रोडक्शन दिया है इन थाउजेंड में, ठीक है, ये देखो प्रोडक्शन इन थाउजेंड है और कह रहा है एक्सपोर्ट्स जो है, थोड़ा सा अगर इसको बड़ा करना चाहें तो और बड़ा कर सकते हैं, देखते हैं हो जाएगा क्या बड़ा, निकाल दे, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन के लिए देख लो, ठीक है ना, ये सब दिया है आपका। एक्सपोर्ट का है वो भी थाउजेंड में है, ये एक्सपोर्ट पीला वाला है आपका, ऑरेंज वाला, और ये नीला वाला है, ओके। चलो क्या कहता है, प्रोडक्शन क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन नंबर तीन क्या है, प्रोडक्शन इन थाउजेंड, अच्छा ठीक है, production in thousand minus export in thousand, ठीक है, प्रोडक्शन माइनस एक्सपोर्ट आपको फाइंड करना है, ठीक है, और माइनस निर्यात हज़ारों में, ठीक है, production and export in thousand, समझ नहीं आ रहा क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। और फिर से पढ़ते हैं, प्रोडक्शन इन थाउजेंड, उत्पादन हज़ारों में, ठीक है, उत्पादन कितना है आपका जो भी है देख लेंगे, ये उत्पादन कितना है आपका, किस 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 ईयर में पूछा है, एक्सपोर्ट इन थाउजेंड, निर्यात हज़ारों में, एंड एक्सपोर्ट, पता नहीं क्वेश्चन कहना क्या जा रहा है। अच्छा ऊपर लिखा है क्वेश्चन, दिए गए वर्षों द्वारा कंपनी द्वारा औसत निर्यात ज्ञात कीजिए, क्वेश्चन ये है, ठीक है ना, यहाँ पे क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन ऊपर है। औसत निर्यात का मतलब है पहले निर्यात की बात करो, एक्सपोर्ट की, तो पहले कितना है आपने कहा पहले ग्यारह है आपका, फिर कितना है आपका आपने कहा चौदह है आपका, फिर कितना है आपका आपने कहा फाइव है आपका, तो ये हो जाएगा तीन। और इनका अगर एवरेज की बात करेंगे अपॉन थ्री कर दिया गया, तो चार और एक पाँच, पाँच पाँच दस की ज़ीरो, वन कैरी, एक एक दो, दो एक तीन, तो तीस बटा तीन कितना हो गया आपका दस। आई होप कि समझ में आ गया हो। तो दस करके आपका क्या आंसर है, हज़ार में फाइंड करना तो आपका हज़ार हो जाएगा। क्वेश्चन मैं नीचे ढूंढ रहा था, क्वेश्चन ऊपर था, I am sorry for that. अगला क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्या कह रहा है, ये सिंप्लीफिकेशन का सवाल है, सिंपल सा। आओ पहले ऊपर ऊपर को सॉल्व करेंगे, नीचे नीचे सॉल्व करेंगे, फिर आगे देख लेंगे, ठीक है। देखो चौदह, सबसे पहले आ, काट पाओ तो काटते चलो। देखो चौदह से बारह गया दो बचा, ठीक है, पंद्रह से सात गया माइनस का दो बचा, ठीक है, दो से तीन गया माइनस का एक बचा, दो से दो कट गया देखो, ठीक है, अब क्या क्या बचा है आपका देखो, सबसे पहले बचा है सात बचा है, सत्रह बचा है, सत्रह सात चौबीस, चौबीस से एक गया ऊपर बचा तेईस। अब तेईस केवल एक ही ऑप्शन में दिख रहा है आपको, या तो तेईस का मल्टीपल होगा या तेईस होगा, तो आंसर हो जाएगा यही। अगर आप चाहे तो ऐसे टिक मार सकते हैं और नीचे भी चेक कर लेते हैं। देखो सात से नौ गया माइनस का दो बचा, तो दो से दो कट गया, ठीक है ना, दो से चौ चार गया माइनस का दो बचा, बाईस से दो गया बीस बचा, तो बीस ऐसे भी आ गया। और आप ऐसे भी कर सकते हो। ओके, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, C one C two C three, तीन लोग हैं, अकेले किसी कार्य को दस बारह और पंद्रह दिन में कर सकते हैं। यहाँ पे करते हैं इस सवाल को, ओके, अलग कलर से इस क्वेश्चन को कर रहे हैं। तीन लोग हैं बंदे, ठीक है, तीन बंदे हैं C one C two and C three, C one C two and C three. ये तीनों जो बंदे हैं वो क्रमशः दस बारह एंड पंद्रह दिन में कर सकते हैं। ये जो तीनों एक साथ कार्य शुरू किया, ठीक है ना, तो भाई तीनों अगर कर रहे हैं तो तीनों का सबसे पहले एफिशिएंसी निकाल लो। तो आपने कहा साठ हो गया, दस छक्का साठ, बारह पंचे साठ, पंद्रह चौको साठ। आपने कहा कि उन तीनों ने एक साथ कार्य शुरू किया, लेकिन कार्य पूरा होने के दो दिन पहले सी टू ने कार्य छोड़ दिया। तो भाई सी टू ने कार्य छोड़ दिया, ओके, तो कार्य कितने दिनों में पूरा हुआ? तो अगर तीनों मिला के कार्य करते तो कितना हो जाता? आपने कहा छः पाँच ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह, और जब डिवाइड करेंगे तो चार दिन में कार्य हो जाता, हाँ या ना? चार दिन में कार्य हो जाता, ठीक है। तो चार दिन में नहीं होगा, ज़्यादा में होगा। आओ देखते हैं क्या सीन है। सी टू अगर तीनों ने एक साथ, लेकिन कार्य पूरा होने से दो दिन पहले, तो दो दिन पहले मतलब चार दिन में काम होने वाला था, अब दो दिन में, दो दिन पहले छोड़ दे रहा है, तो दो दिन तक तो तीनों लोगों ने काम किया, तो चार दूनी आठ काम तो कर दिया भाई। देखो चार, सॉरी सॉरी मैंने गलत, मैं क्या कर रहा हूँ, देखो तीन लोग मिलके पंद्रह काम करते हैं, तो दो दिन करेंगे तो पंद्रह दूनी तीस काम तो कर देंगे, आधा काम तो हो गया दो दिन तक, ठीक है ना। अब बचा हुआ काम तीस काम जो है ये कौन कर रहा है? आपने कहा ये जो काम है वो करेंगे आपके सी टू ने छोड़ा है ना, बीच वाले ने छोड़ा है, तो बचे छः और चार मिलकर करेंगे दस। तो ये तीन यहाँ आपका कितना, ये दो दिन यहाँ पे लगे हैं, ठीक है ना, और अब तीन दिन और लगेंगे, तो कुल मिला के आप कहेंगे तो कार्य कितने दिनों में पूरा हुआ, ठीक है। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा आपका, क्या सवाल है भाई, बचा हुआ कार्य कितने दिनों में, अच्छा नहीं, कार्य कितने दिनों में पूरा हुआ, तो दो दिन पहले लग रहे थे, और ये छः चार दस, और ये हो जाएगा तीन दिन, ये कुल मिला के पाँच दिन आंसर होना चाहिए। पाँच ऑप्शन में नहीं, एक बार फिर चेक कर लेते हैं।
दस छक्का साठ और बारह पंजा साठ, पंद्रह चौको साठ, ठीक। यदि तीनों ने एक साथ कार्य शुरू किया लेकिन कार्य पूरा होने के दो दिन पहले, छः चार दस पाँच पंद्रह, पंद्रह चौको साठ, चार दिन में पूरा होने वाला दो दिन पहले सी टू ने कार्य छोड़ दिया, सी टू फाइव वाले ने छोड़ा छः चार दस से, तो साठ काम था, तीस काम हो गया, तीस बचा। चलो ये मत देखो ऐसे, आओ करते हैं। टोटल कार्य का बोल रहा है, देखो ये कहा है मान लो कि टी दिन में कार्य हो रहा था, ठीक है, टी दिन में कार्य आपका कंप्लीट हो रहा था, ठीक है, चलो टी दिन में काम कंप्लीट हो रहा था, और क्या कह रहा है कि उसने टी माइनस टू दिन, यहाँ पे टी माइनस का टू दिन, सॉरी मैंने गलत हो गया, दो दिन और, टू डे और, ठीक है, दो दिन और, ये दो दिन करेंगे बी प्लस सी कार्य, और टी माइनस टू दिन करेंगे A plus B plus C कार्य। तो बताओ कितना है, आपने कहा टी माइनस टू कितना है आपका, आपने कहा कि A plus B plus C कितना है पंद्रह, तो पंद्रह into T minus two, simple equation कर लेते हैं। टू बी प्लस सी कितना है दस, तो टू इंटू दस बराबर कितना हो जाएगा साठ, ठीक है, सिंपल समझ में आया ना। दो दिन तक करेंगे बी प्लस सी दस कार्य से, तो ये हो जाएगा बीस, इससे बीस माइनस कर दो जाके तो ये हो जाएगा चालीस, तो पंद्रह इंटू टी माइनस टू बराबर कितना हो जाएगा चालीस, तो टी टी बराबर चालीस बटा पंद्रह, और ये माइनस का टू ना इधर हो जाएगा प्लस का टू, तो चालीस और पंद्रह दूनी तीस, सत्तर बटा पंद्रह, और सत्रह बटा पंद्रह जो होता है अगर इसको काटोगे पाँच से तो कुल मिला के बचेगा नीचे तीन, और पाँच से कटेगा चौदह पंच सत्तर, तो चौदह बटा तीन आपका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में बात आई कि नहीं आई? अगला क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। सिंपल था, ठीक है। चलो क्वेश्चन कह रहा है आपसे अठारह बटा तीन, तो ये हो जाएगा आपका छः बार, फिर छः त्रिका अठारह हो जाएगा, ठीक है, चौरासी प्लस का अठारह माइनस का चालीस, तो चौरासी से जब चालीस माइनस करोगे तो कितना हो जाएगा आपका फोर्टी फोर, फोर्टी फोर से अठारह माइनस करोगे तो कितना हो जाएगा आपका, आपका हो जाएगा ये ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, ठीक है, आठ छः चौदह, ठीक है। मैंने आपसे कहा यहाँ पे हुआ ट्वेंटी सिक्स, इसमें और प्लस लगा था ना, ऐड कर दो तो कितना हो जाएगा चार छः दस और चार दो छः एक सत्तर, और सत्तर आपका आ गया, ठीक है। और आपका आंसर क्या हो जाएगा आपसे सत्तर इंटू ये हो जाएगा आपका चार, तो सत्तर इंटू चार बराबर कितना हो जाएगा दो सौ अस्सी, ठीक है। एक बार फिर से करते हैं आप, सबसे पहले छोटा ब्रैकेट सॉल्व करते हैं। देखो छतरी का अठारह और छतरी का और फिर ये तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो अठारह हो जाएगा, तो चौरासी प्लस का अठारह माइनस का चालीस, ये छोटा ब्रैकेट सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। और आगे चवालीस भी लिखा है, प्लस का चवालीस भी है, तो ठीक है, चवालीस प्लस का था तो ये हो जाएगा माइनस प्लस का चार बचेगा, अठारह चार बाईस, तो चौरासी और बाईस कितना हो जाएगा, चार दो छः और एक सौ छः हो जाएगा। एक सौ छः इंटू जब चार करें तो कितना हो जाएगा यहाँ पे चार सौ चौबीस हो जाएगा। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सिली मिस्टेक नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना। अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। यदि तीन और एक्स का तृतीय समानुपाती 27 है तो टू और वाई का तृतीय समानुपाती आठ है। अच्छा, तो एक्स अनुपात वाई का मान ज्ञात कीजिए। तृतीय अनुपात का मतलब देखो तीन अनुपाते एक्स अनुपाते एक्स अनुपाते कितना है सत्ताईस है ना, तो यहाँ सत्ताईस रखोगे, ठीक है ना। तृतीय समानुपात का मतलब ये होता है, पहले इन दोनों को रखो, आगे लास्ट में सत्ताईस रखो, तो तीन बटा एक्स बराबर एक्स बटा सत्ताईस, सत्ताईस ठीक है इक्यासी, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा नौ, आपका एक्स बराबर नौ आ गया। देखो एक्स अनुपात वाई, ठीक है, वाई देखो आगे टू वाई, देखो टू अनुपात वाई, फिर वाई, फिर क्या नाम है अनुपात कितना हो जाएगा समानुपाती आठ है, तो आठ रख दो, तो ये हो जाएगा टू बटा वाई बराबर वाई बटा आठ, तो आठ दूनी सोलह, वाई इक्वल टू आ जाएगा चार, तो यहाँ पे नौ नौ अनुपात चार आपका आंसर हो जाएगा, चूँकि एक्स अनुपात वाई पूछा है। अगला क्वेश्चन है, एक आदमी एक रुपए में तेरह पेन खरीदता है, तीस प्रतिशत का लाभ अर्जित करने के लिए उसे एक रुपए में कितने पेन बेचने चाहिए? तो एक पेन एक रुपए में कितने खरीदता है, तेरह पेन खरीदता है। अब इसका कितना परसेंट लाभ अर्जित कर रहा है, तीस परसेंट, मतलब दस की वैल्यू, सौ की वैल्यू एक सौ तीस, मतलब तेरह बटा दस। तो इसको काट दिया तो आप कहेंगे एक बटा दस आ गया। तो एक रुपए में कितने पेन, आप कहेंगे दस पेन। तो ये तरीका समझ में आया कि नहीं आया? सिंपल तरीका है, एक लाइन में आंसर आता है। माया ने चौदह परसेंट जी एस टी सहित इतना रुपए में एक टवी खरीदा, जीएसटी के बिना वास्तविक मूल्य क्या था? तो चौदह परसेंट जी एस टी सहित मतलब एक सौ चौदह की वैल्यू है, बिना जीएसटी के मान लो कि सौ रुपये था तभी एक सौ चौदह हो जाएगा। तो सेवन नाइन एट जीरो बटा एक सौ चौदह गुणे डबल जीरो। अब ये बताओ एक सौ चौदह का भाग करना है, मैंने आपसे कहा ग्यारह सौ सत्तर पॉसिबल है, ठीक है, सात बार, तो आओ भाग दो, पूरा पूरा सात बार कट जाएगा आपका, जो कि सात चौका अट्ठाईस दिख रहा है, तो सात हज़ार आपका आंसर आ जाएगा यहाँ से पूरा पूरा। ठीक है, डिवाइड करके देख सकते हो, मैंने यूनिट जिसे देखा और सात एक कम सात करके देखा। अगला क्वेश्चन, दस चौंसठ हज़ार की धनराशि में पाँच परसेंट की दर से दो वर्षों के लिए वार्षिक संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? तो वो पाँच परसेंट का दो वर्षों के लिए आप कहेंगे सक्सेसिव लगाइए, पाँच प्लस का पाँच प्लस का पाँच इंटू पाँच बटा सौ, तो आप कहेंगे कितना हो जाएगा? आप ये कहेंगे कि सर पाँच पाँच दस पॉइंट टू फाइव हो जाएगा परसेंट। अब चौंसठ हज़ार का चक्रवृद्धि ब्याज होता है ये, ठीक है ना, ये चक्रवृद्धि ब्याज निकला आपका इतना परसेंट, लेकिन किसका? आपने कहा चौंसठ हज़ार का, तो चौंसठ हज़ार into ten point two five बटा सौ, बस इसको हटाया तो डबल जीरो और आ गए, दो जीरो से इसके दो जीरो कट गए, एक जीरो से ये बचा, नीचे बचा है एक ठो नीचे, ठीक है ना, दस, ऊपर चौंसठ है। अब चौंसठ इंटू करेंगे आप ये एक हज़ार पच्चीस, फिर जो भी आएगा वो आंसर हो जाएगा आपका अपॉन टेन करने के बाद। चलो कर लेते हैं, अगर मैं इससे चार निकाल लूँ ये हो जाएगा सोलह, इसमें मल्टीप्लाई कर लो तो ये हो जाएगा चालीस, ठीक है ना, ये हो जाएगा इकतालीस हो जाएगा, ठीक है ना, यहाँ से निकला कितना, मतलब ये हो जाएगा इकतालीस सौ हो जाएगा, ठीक है ना, इतना समझ लो कि चार सौ दस हो जाएगा, इस जाओ देख लेते हैं हम, दस सौ पच्चीस इंटू चार करेंगे तो एक, हाँ इकतालीस सौ आएगा, और अपान जीरो जो है ये ख़त्म हो जाएगा, चार सौ दस बचेगा, चार सौ दस इंटू सोलह। अब चार सौ दस इंटू सोलह कर लो, ज़ीरो सोलह एक कम, देखो लास्ट में छः आएगा, जीरो के बाद छः, देखो छः एक कम छः, कहीं पे जीरो के बाद छः दिख रहा है, एक ही ऑप्शन है, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, बाकी सब में नहीं है। ऐसे ही आपको करना होता है एग्जाम में, ज़्यादा समय नहीं लगाना होता। अजय, अगला क्वेश्चन है, अजय स्थिर जल में अपनी नाव को 11 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है, तो धारा की चाल 7 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो उसे धारा की अनुकूल चौवन किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? देखो स्थिर जल में नाव की चाल कितनी, ग्यारह, धारा की चाल सात, तो धारा के अनुकूल में ग्यारह और सात से कितना हो जाएगा, ग्यारह प्लस का अनुकूल में ऐड कर देते हैं हम, तो ग्यारह सात अठारह, तो चौवन बटे अठारह का मतलब अठारह तरीका चौवन, आंसर हो जाएगा तीन घंटे में पहुंचेगा। एक अर्धगोले का आयतन है, अर्धगोले का फार्मूला क्या होता है आयतन का, तो आपको पता होना चाहिए दो बटा तीन पाई आर क्यूब, चार सौ छियासी आया है।
सबसे पहले दो से काट दो, पाई से भी का, पा, पाई काट दो। सबसे पहले दो से काटो, कितना हुआ आपका, आपने कहा दो एक कम दो, दो चौक को आठ और दो तीन छः, one forty three, one forty three into three कर दो, ठीक है। तो अब कितना हो जाएगा, तो आपने कहा तीन त्रिका नौ और तीन चौको बारह की दो, वन कैरी, और तीन एक कम तीन दो पाँच सौ उनतीस। कुछ गलत तो नहीं हुआ है, ये दो सौ तैंतालीस आएगा ना, दो दूनी चार कटेगा, सॉरी, तीन दूनी छः और एक सात हो जाएगा, ठीक, सात सौ उनतीस। तो आर क्यूब बराबर सात सौ उनतीस है, तो आपसे पूछा है कि आर कितना होगा, तो आप कहेंगे नौ हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? शाबाश। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, बयालीस सौ को तीन हिस्सों में बांटना है। जब भी इस तरह का आपको गिवन हो तो आप क्या करेंगे कि ए बी सी दो अनुपात तीन और यहाँ पे रखो छः अनुपात पाँच, तीन। अब देखो ये कट रहा है, चलो पहले इसको, चलो इसको, चलो कर लो इसी तरीके से कर लो, दो, एक, एक और तरीका इसका बहुत सिंपल हो जाता है ना, इसलिए तीन दूनी छः, ये हो जाएगा अठारह, ये हो जाएगा पंद्रह, फिर काट दो तो आ जाएगा दो नौ, रेशियो कितना आ जाएगा आपका पाँच, तीन से काट दिया हमने, तो पाँच दो सात नौ सोलह, सोलह, ठीक है, पाँच दो नौ, पाँच दो सात दो सोलह, क्या कर रहा हूँ मैं, पाँच दो सात नौ सोलह, ठीक है। बयालीस सौ को बांटना है सोलह के रेशियो में और निकालना किसकी वैल्यू, बी का हिस्सा, बी कितना है आपका नौ है, आंसर ये हो जाएगा जो भी आएगा। सोलह से इसको काटो, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह दूनी बत्तीस, दस बचा सौ हुआ, सोलह छक्का छियानवे, सोलह छक्का छियानवे, ठीक है, चार बचा चालीस और फिर सोलह दूनी बत्तीस। कुछ गड़बड़ तो नहीं हुआ है क्योंकि आज ज़्यादा गलत हो रहा है, फिर से देख लेते हैं एक बार। ए और बी का अनुपात जो है, फिर से चलो करते हैं, अब कलर चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा। ए चूँकि थोड़ा आज फिज़िकली बहुत ज़्यादा काम पड़ गया ना, लोड पड़ गया मुझ पर, इसलिए यार थोड़ा सा आवाज़ भी भारी लग रही होगी, कोई बात नहीं। देखो यहाँ पर अगर इसको मैं छः कर दूँ तो इसको भी छः कर दूँ, पता नहीं मैं सॉरी इसको छः करने के लिए क्या करना है, दो गुणा, मैं कर क्या रहा था भाई साहब, ठीक है। इसको गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो से यहाँ भी गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा चार, ये भी छः हो गया, छः हो गया तो भाई बराबर हो गया, तो बी हो गया छः और ये हो गया इसमें पाँच रहेगा, ये रेशियो आएगा। मैं पता नहीं क्या निकाला था मैंने रेशियो, सॉरी फॉर दैट, चार नौ निकाला था पता नहीं मैंने। चलो कितना हो जाएगा, पाँच चार नौ छः पंद्रह, पंद्रह आ गया। तो बयालीस सौ को काटना है कितने से, पंद्रह के रेशियो में, अब निकालना है छः की वैल्यू। पहले इसको काट दो तीन से, तीन दूनी छः, तीन पच्चीस पंद्रह, पाँच से काटो तो आपका आ जाएगा चौरासी, आठ सौ चालीस बार, तो आठ सौ चालीस का हो जाएगा सोलह सौ अस्सी, सोलह सौ अस्सी आपका ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, तृप्ति अकेले चार दिनों में एक डिवाइडर का निर्माण कर सकती है, जबकि राजन अकेले इसे तीन दिनों में बना सकता है। यदि वो मिलकर बनाए तो देखो तृप्ति जो है वो चार है और जबकि राजन जो है वो आपका तीन दिनों, तो चार तीन और बारह, ये इसकी तीन एफिशिएंसी तीन हो गई, इसकी एफिशिएंसी चार हो गई, ठीक है। अगर उन्हें कितना चौदह हज़ार का कुल भुगतान किया जाता है तो तृप्ति का हिस्सा कितना है? तो भाई देखो दोनों ने काम जो किया होगा अपनी एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग किया होगा, ठीक है ना। अगर ये यूनिट बचेगी सात में, देखो चार और तीन एफिशिएंसी कितनी है, सात, ठीक है। अगर सात एफिशिएंसी है तो किस किसका, तृप्ति का हिस्सा, तो तृप्ति का हिस्सा कितना हो जाएगा, अपने का टी की वैल्यू तीन है तो तीन आंसर हो जाएगा। तो सात दूनी चौदह आंसर हो जाएगा, चार तीन दूनी छः, छः हज़ार आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, एक मोबाइल का मूल्य जो है वो तीस हज़ार है। पहले वर्ष के अंत में मोबाइल का मूल्य बारह परसेंट घट जाता है, अगले वर्ष के अंत में ये पंद्रह परसेंट घट जाता है। दो वर्ष बाद मोबाइल का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो कुछ नहीं करना होता है, इस तरह के सवाल को सीरीज मेथड से करते हैं। तीस हज़ार बारह परसेंट घटने का मतलब इसको, इसको फ्रैक्शन में बदलो आप तो ये बारह बटा सौ, और अगर काट पाए तो पहले ही काट दिया करो, तीन बटा पच्चीस, तो पच्चीस से तीन घट गया, आपने कहा बाईस रुपये बचेगा पच्चीस में से, बस यही करना है आपको। फिर कह रहा है पंद्रह परसेंट, मतलब पंद्रह परसेंट का मतलब आपका होता है तीन बटा बीस, तो मतलब पहले अगर बीस था, तीन घट गया सत्रह बचा, तो सत्रह बटा बीस, जो भी आएगा आपका आंसर हो जाएगा साहब। अब आओ तो सबसे पहले बीस, ठीक है ना, बीस और इससे पाँच निकाल लो आप, इससे पाँच निकाल लो तो बीस पंचे कितना हो गया सौ, ये जो सौ हो गया इसके मैं डबल जीरो काट दे रहा हूँ, इससे सीधा मैं दिखा रहा हूँ, और पाँच से काट दो तीन सौ को तो आ जाएगा साठ बार। अब देखो मल्टीप्लाई करो, एक जीरो तो चुपचाप तो पहले आएगा ही आएगा। अब इसके बाद यूनिट डिजिट कर लेते हैं आप, देखो एक जीरो, देखो अब, अब तो कोई जीरो आएगा नहीं, सात दूनी चौदह छंग चौरासी, लास्ट में चार आएगा, तो जीरो करके चार कहीं पे दिख रहा है कि आपको, बाकी इधर आप मल्टीप्लाई कर लेना, आपने कहा बाईस ये हज़ार चार सौ चालीस आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आया ना यूनिट डिजिट का खेल। चलो अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आए हुए हैं सीजीएल में यार, सॉरी मतलब ssc में आए हुए हैं, समझ सकते हो कि क्वेश्चन कैसे बनेंगे, कैसे करना है आपको, एक अप्रोच आपको मिलनी होगी, आई होप सो, ठीक है ना। चलो 180 लीटर के मिश्रण को दूध और पानी का अनुपात पाँच अनुपात एक है, यदि इस अनुपात को तीन अनुपात दो करना हो तो इसमें पानी का कितना, इसमें पानी की कितनी और मात्रा मिलानी होगी। कुछ नहीं करना है, पाँच अनुपात एक है से तीन अनुपात दो करना है, ठीक है। अब ये बताओ मुझे, पानी को मिलाना है ना, तो दूध तो आपका फिक्स रहेगा ना, तो पहला वाला दूध है, ठीक है ना, ये दूध अनुपात दूध और अनुपात पानी का है, तो बताओ मिल्क को सेम रखना है, तो यहाँ पे तीन का गुणा कर दो, यहाँ पर पाँच गुणा कर दो, तो ये तब तो पंद्रह बन पाएगा, तो अगर तीन का गुणा करो ये हो जाएगा पंद्रह रेशियो तीन, और अब कितना हो जाएगा, मैंने कहा तो हो जाएगा छः रेशियो नहीं सॉरी पंद्रह रेशियो दस। तो आपने कहा पानी को जो आप ऐड कर रहे हो वो सात यूनिट बढ़ जा रहा है आपका पानी, ठीक है, सात यूनिट बढ़ जा रहा है, सात का यूनिट का आपका आंसर हो जाएगा। तो इनमें से जो सात का मल्टीपल होगा वही आंसर हो जाएगा। देखो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। एक तरीका तो ये हो गया। लेकिन अब समझो अगर आपको कुछ भी नहीं करना, यहीं पे आप, आप आंसर कर सकते थे। अब देखो उसमें पंद्रह तीन अठारह, मिश्रण पहले अठारह यूनिट था और मिश्रण को कह रहा है कि एक सौ अस्सी लीटर है, तो अठारह की यूनिट एक सौ अस्सी, तो एक यूनिट की वैल्यू दस के बराबर, तो साठ यूनिट के बराबर सत्तर के बराबर। आप ऐसे भी फाइंड कर सकते थे। समझ में आया? चलो अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं विद smart approach. क्वेश्चन कह रहा है कि वर्ष 2019 में, यहाँ से क्वेश्चन है, पिछली बार गलती नहीं करेंगे इस बार, पिछली बार क्वेश्चन ही नहीं मिल रहा था भाई। वर्ष 2019 में कंपनी बी द्वारा भर्ती किए गए उम्मीदवारों की संख्या, तो उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस पकड़ो और कंपनी बी पकड़ो, कितना है पचहत्तर अनुपात। अगर पचहत्तर आपके सामने आ गया ना तो बारह नहीं हो सकता, तेरह नहीं हो सकता। देखो पंद्रह होगा स्टार्टिंग में भाई, कटा होगा ना, सिंपल सी बात है। 2020 में कंपनी डी, 2020 में कंपनी डी पैंसठ, तो पैंसठ पाँच से काटो पंद्रह बचे पचहत्तर, पाँच से काटोगे तेरह, पंद्रह रेशियो तेरह आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आया ना? तो ऐसे ही अगर पंद्रह वाले एक होता तो हम सीधा मार सकते थे ना। तो ये अप्रोच आपको दिमाग में लगनी है, ऑप्शन देखते हुए चलना है, क्योंकि आपको ऑप्शन दिए गए हैं किस लिए, देखने के लिए ना। चलो नौ बक्सों का औसत भार कितना है आपका, सिक्सटी वन है। कलर चेंज कर लेते थोड़ा सा, रंग बिरंगा अलग अलग कलर में। चलो थोड़ा ये कर लें, दिख रहा है, ठीक है, चलो ये दिख रहा है। नौ बक्सों का औसत भार इकसठ किलोग्राम है, तो यदि सत्तर किलोग्राम के औसत भार वाले तीन बक्सों को हटा दिया जाए तो शेष बक्सों का औसत भार क्या होगा? क्वेश्चन आपका ये है। तो अगर सत्तर वाले तीन हटाएंगे तो सत्तर इंटू तीन कितना होता है, दो सौ दस किलोग्राम हटा दिया गया, ये तो कहना चाह रहे हैं आप। अगर नौ बक्सों का औसत कितना था इकसठ, तो आप इकसठ इंटू नाइन करेंगे अगर, तो कुल मिला के वो निकल आएगा नौ छः का चौवन, पाँच सौ चालीस और नौ पाँच सौ उनचास पहले था, ठीक है। अब दो सौ दस उससे हटा दोगे तो कितना बचेगा, हमने कहा नौ, चार से एक गया तीन, पाँच से दो गया तीन, तीन सौ उनतालीस बचेगा। अब कितने बक्से बचे, तीन बक्से तो आपने हटा दिए नौ में से, तो बचा आपका छः। तो कुल मिला के बताओ छप्पन से तीस, पाँच करके ऑप्शन होगा तो भाई ये वाला तो ख़त्म। आगे देखो छप्पन से तीस के बाद आपका तीन उतर, तीन कितना उतरा, तीन बचा यहाँ से, यहाँ बचा उनतालीस हुआ, और फिर छप्पन से तीस नहीं छह रंग छत्तीस, छह रंग छत्तीस, फिर छप्पन दशमलव कुछ आएगा तो छप्पन दशमलव एक आंसर है तो मत मार दो, फिर तीन बचा छप्पन से तीस, ठीक है। इस तरह से आप कर सकते हैं। यदि एक वस्तु का अंकित मूल्य यदि एक वस्तु का अंकित मूल्य चार सौ रुपये है, तीन सौ रुपये में बेचा जाता है, ठीक है, यदि पंद्रह परसेंट की हानि होती है, ओके, तो वस्तु के क्रय मूल्य से कितने प्रतिशत अधिक मूल्य पर अंकित किया गया था? क्वेश्चन ये है, ठीक है, आओ करते हैं क्वेश्चन। देखो एमपी कितना है आपका, यहाँ पे रखो आप एसपी, ठीक है, यहाँ पे रखो सीपी। आप अगर मैं कह दूं कि 400 की चीज़ है आपको बेची गई है, अंकित मूल्य था और इसको इतने, और कह रहा है हानि जो हो रही पंद्रह सौ परसेंट की, ये एसपी है, ठीक है। हानि होता है सर सीपी और एमपी में, सीपी और एसपी में, ठीक है। तो अगर पंद्रह परसेंट की हानि हो रही है तो ये बताओ कि मान लो सौ रुपये की चीज़ थी, उसमें हानि करोगे तो कितना, पचासी रुपये, पंद्रह पंद्रह रुपये तुमने कम करके बेचा है। अब ये बेचा तो तुमने पचासी के हिसाब से, लेकिन आप तो कह रहे हो तीन सौ है पचासी की वैल्यू, तो पचासी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन सौ के बराबर। तो अगर मैं कहूँ आपसे, अगर मैं आपसे कहूँ कि इसको काटो पाँच से, सत्रह पन पचासी, पाँच से काटो, कितनी बार कटा आपका, तो आप कहेंगे कि आ, कितना, पाँच से काटो, अरे मैं क्या कर रहा हूँ, साठ, आज आज मेरा दिमाग बिल्कुल ख़राब है सच में लिटरली। तो सत्रह की वैल्यू साठ हो गई आपसे, तो फिर आप ये बताओ तो सौ की वैल्यू कितनी हो जाएगी, देखो सौ की वैल्यू आपको निकालनी है, ठीक है ना, तो ये हो जाएगी साठ बटा सत्रह इंटू सौ, ये हो जाएगी छः हज़ार बटा सत्रह। तो सी पी की वैल्यू जो आ जाएगी छः हज़ार बटा सत्रह। अब देखो दोनों में रेशियो फाइंड करना है। अब कुछ लोग होंगे पहले डिवाइड करेंगे, लेकिन नहीं, आपको डिवाइड नहीं करना, बस इसका मल्टीप्लाई उधर कर दो, ठीक है ना। किसमें आपको चाहिए ना, इसमें एमपी और सीपी में रिलेशन चाहिए ना। देखो कितने परसेंट अधिक मूल्य अंकित किया गया क्रय मूल्य से, ठीक है ना। तो अगर एम तो छः हज़ार ये हो जाएगा, और इधर अगर आप देखोगे तो सत्रह चौको अड़सठ हो जाएगा, छः हज़ार आठ सौ, ठीक है। अब बताओ कितना ज़्यादा है, आपने कहा आठ सौ ज़्यादा है, कि, किसमें से, छः हज़ार में से, इंटू हंड्रेड परसेंट। बस ये करना था आपको। देखो डबल जीरो से तीन जीरो मिलके तीन जीरो खत्म हो गए, ऊपर हो गया आठ धामा अस्सी बटा छः, कितना हो जाएगा आपसे कहा छः कम छः, दो बचा बीस, छत्री का अठारह, तेरह दशमलव तीन तीन परसेंट आपका आंसर हो जाएगा। ये चीज़ समझ में आई या नहीं आई, काफ़ी अच्छा सवाल हम बोलेंगे इसको, ठीक है, जिसमें दो काम करवा रहे थे आपसे। पहले आपसे निकलवाया प्रॉपर एमपी, फिर सीपी और एमपी में उसका पूछा कितना परसेंट अधिक है।
आओ चलो अगला क्वेश्चन करने का ट्राई करते हैं। एक कॉलेज के लड़के हैं 19 लड़के, उनके प्राप्तांकों को जो औसत है, कलर चेंज कर लेते हैं, नीला कलर, ये कलर बैंगनी। 19 लड़कों का प्राप्तांकों को जो औसत है वो 48 है। यदि प्राप्तांकों में अधिकतम और न्यूनतम अंक हटा दिए जाएं तो औसत में 4 की कमी आ जाती है। प्राप्तांकों में अधिकतम और न्यूनतम अंक का औसत क्या है? देखो 19 लड़कों का, ठीक है, 48 गुणे 19 हो जाएगा नहीं हो जाएगा, पहले मुझे ये बताओ, ठीक है ना। टोटल कितना प्राप्तांक हुआ है वो मिल जाएगा। तो उन्नीस अट्ठे कितना होता है, उन्नीस अट्ठे आपका कितना होता है, यही नहीं आता है, ठीक है, उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन ना, कितना होता है आपका एक सौ बावन, उन्नीस नवैया एक सौ इकहत्तर, ठीक है, पढ़ा याद रख लेना। और उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन कि दो कैरी पंद्रह आ गया, सॉरी, दो आ गया, पंद्रह कैरी हो गया, ठीक है। उन्नीस चौक छिहत्तर, छिहत्तर और पंद्रह कितना हुआ, तो छिहत्तर दस आपका छियासी, छियासी और पाँच इक्यानवे, तो कितना हो जाएगा नौ सौ बारह, ठीक है। चलो अब कह रहा है कि यदि प्राप्त अधिकतम और न्यूनतम अंक हटा दिए जाएं, तो मान लो कि एक हाईएस्ट है एक लोवेस्ट है, दोनों हटा दिया मैंने, ठीक है। तो औसत में कितनी कमी आई, 4 की, तो पहले 48 तो अब 4 की कमी, तो कितना हो जाएगा आपका अट, लेकिन 18 बच्चे बचेंगे आपका गुरु, और 18 जो बचेंगे वो उनका औसत 44 होगा, ठीक है। ठीक है भाई साहब समझ गए, क्योंकि अब 4 कम हो गया औसत, तो अब मल्टीप्लाई करो, 18 चौको कितना होता है, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह चौक बहत्तर, अठारह चौक बहत्तर के दो हासिल लगा सात, अठारह चौक बहत्तर और सात सेवेंटी नाइन। तो अब करना क्या है, तो H प्लस L इधर भेज लो और ये आ जाएगा 912 माइनस का 792, तो 2 से 2 गया 0, 11 से 9 गया 2, 8 से 7 गया 1, 120 बराबर H प्लस का L। 2 का डिवाइड कर दो, चूंकि औसत आपको फाइंड करना है, तो बटा 2 कर दिया, आपका आंसर कितना आ गया 60। आपका आंसर कितना आ गया 60। कुछ गलत हुआ है क्या मल्टीप्लाई में? छिहत्तर और 15 कितना होता है इक्यानवे, ठीक है। और इधर कितना होता है चेक करो, अठारह चौक बहत्तर की दो हासिल लगा सात, अठारह चौक बहत्तर और सात, बहत्तर और सात कितना हुआ सेवेंटी नाइन, सही तो है। अगर हम घटाएं इसको, घटाने की गलती हो गई क्या, 2 से 2 गया 0, 11 से 9 गया 2 और 8 से 7 गया 1, 120 बटा दो, तो दो आपने अंक हटाए एच और एल, अच्छा सॉरी, देखो क्या गलती किया, कितनी सिली मिस्टेक। अगर हमने कहा 19 में से दो लड़के हटाएंगे तो यहाँ पे 17 लड़के बचेंगे, और जब 17 का मल्टीप्लाई करेंगे 44 में तो 17 चौको अड़सठ, ठीक है ना, 17 चौको अड़सठ, छः कैरी कितना हो जाएगा, 17 चौको अड़सठ और छः कितना हो जाएगा आपका 74, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या रखना है, 748 हो जाएगा सिंपल। और 12 से 8 गया आपका 4 बचा, और यहाँ पे आपका बचा 10, 10 से 4 गया 6, और यहाँ बचा आपका ये हो जाएगा 8 से 7 गया 1, 2 का डिवाइड करेंगे तो आपको कितना आ जाएगा, सिंपल सा 82 आपका आंसर हो जाएगा। वैसे कहीं ऑप्शन दिख रहा है क्या, ऑप्शन आपका सही है। बस कैलकुलेशन आपको सही करनी है, प्रेजेंस ऑफ माइंड रखना है, आपका आंसर बिल्कुल आएगा। सिंपल से क्वेश्चंस हैं, आपको smart approach पता चली, आपकी अप्रोच क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। चलो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना प्यार एंड सपोर्ट बनाए रखें। और इस प्लेलिस्ट को अगर आपने स्टार्ट से नहीं देखा है तो स्टार्ट से देखें, अगर और चाहते हैं आप एमटीएस निकालना और अपने दोस्तों का एमटीएस निकाल तो उन तक भी ज़रूर शेयर करें। शेयर करना आपका नुकसान नहीं होगा, किसी का भला ही हो जाएगा। चलो।